AdBlue Warning और Refilling कार से हानिकारग गैस को कम करने के लिए डीजल एक्साउस्ट फ्लूइड, DEF या AdBlue को नियमित अंतराल पर प्रतेक MG BS6 डीजल वाहन में डाला जाता है यदि आपके MG वाहन में AdBlue का स्तर घट जाएं, तो यह स्टेरिंग वील के पीछे की स्क्रीन पर एक चेतावनी लाइट दिखाता है आपको इस चेतावनी लाइट को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए यदि AdBlue Liquid का स्तर एक निश्चित लेवल की नीचे चला जाएगा, तो वाहन शुरू नहीं होगा यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि डीजल के विपरीत आपको कार फिर से शुरू करने से पहले AdBlue स्तर को पूरी तरह से भरने की आवशक्ता है आपको घबराने की आवशक्ता नहीं है, क्यूंकि इसे आप स्वय भी भर सकते हैं यदि आपकी तेयारी लंबी यात्रा पर जाने की है, तो यह सला दी जाती है कि आप अपने साथ AdBlue Container तथा Special Dispenser Nozzle के साथ कार में रखें ताकि आपको किसी असुविधा का सामना ना करना पड़े अपने वहन में AdBlue भरना बहुत ही आसान है इसकी शुरुवात AdBlue Tank को ढूनने से करें, जो की Diesel Tank Filter के साइड में दिया गया है अब टैंक का ढखकन खोलने से पहले, आपको Dispensing के लिए AdBlue Container तयार रखना चाहिए Cap खोल कर, कंटेंर की Seal हटा लें और Nozzle अटाच कर लें इसके बाद AdBlue Liquid को टैंक में डाल दें प्रॉपरली अटाच करने के बाद, AdBlue Filling टैंक की Cap को खोलें और अपने MG में AdBlue Level का Top Up करें अब आप बिना किसी चिंता के आपकी MG की सवारी के लिए तयार है